गाइज आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम मल्टीपल फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप करके सिक्योर तरीके से सर्वर में अपलोड कर सकते हैं एंड जो अपलोडेड इमेजेस है उसे हम कैसे ब्यूटीफुल responsive gallery लेआउट में डिस्प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने स्क्रीन में देख सकते हैं एक बॉक्स बना हुआ है जहाँ पे ड्रॉप इमेजेस here लिखा है। तो यहाँ पे हम कुछ इमेजेस अभी ड्रॉप करेंगे एंड उसके बाद ये जो नो इमेजेस फाउंड है ये हट जाएगा एंड यहाँ पे हमें कुछ इमेजेस देखने को मिलेगा। मैंने इंटरनेट से कुछ स्टॉक फ़ोटोज़ डाउनलोड किया है पिक्सल्स डॉट कॉम से। तो यहाँ से मैं कुछ फ़ोटोज़ सिलेक्ट कर लेता हूँ, करके उस बॉक्स के अंदर मैं जो है ड्रॉप कर दूंगा एंड उसके बाद हम देखेंगे ये फ़ोटोज़ कैसे डिस्प्ले होने लगता है। तो यहाँ से जो फर्स्ट थ्री फोटोग्राफ्स है उसे मैंने सिलेक्ट कर लिया है, मैं इसे पुल करता हूँ एंड यहाँ बॉक्स में ड्रॉप कर देता हूँ, राइट, अपलोड कंप्लीट। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो फ़ोटोज़ है ये यहाँ पे अपलोड हो गया, ठीक है। एंड uh, मैं आपको और फोटोज़ में अपलोड करके दिखाता हूँ। लेट्स से ये ऑल फोटोज़ में सिलेक्ट कर लेता हूँ, करके यहाँ पे मैं ड्रॉप कर देता हूँ एंड uh, यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज सारे फोटोज़ अपलोड हो गए। अब इसमें एक चीज़ आपने ध्यान दिया होगा कि हमने जो पहला तीन फ़ोटो अपलोड किया था, नेक्स्ट टाइम में हमने सारे फोटोज़ सिलेक्ट करके यहाँ पे अपलोड कर दिया, लेकिन जो फर्स्ट थ्री फोटोज़ है वो दोबारा अपलोड नहीं हुआ। मतलब यहाँ पे क्या है कि डुप्लीकेट फोटोज़ अपलोड होने से सिस्टम ऑटोमेटिकली रोक लेता है, राइट। तो अब ये जो फोटोज़ है आप देख सकते हो, आप किसी भी फोटो पे क्लिक करो तो ये फोटो इस तरीके से ओपन हो जाता है एंड फिर फोटोज़ को जो है आप इस तरीके से ब्राउज कर सकते हो। आप राइट में क्लिक करोगे नेक्स्ट फोटो आएगा, लेफ्ट में करोगे तो प्रीवियस फोटो आएगा, ठीक है। एंड फिर आप यहाँ से ऐसे बाहर निकल सकते हो, ठीक है। So this was a demo of the drag and drop image gallery. बाकी uh, अगर आपको इसका source code चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक है जिसके थ्रू यू कैन डाउनलोड। बाकी वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कुछ डाउट या क्वेरी है please post it in the comment section. बाकी वीडियो अगर आपको अच्छा लगा please give it a like, अगर आप चैनल पे नए हो तो subscribe. And yeah that will be all for this video. I will see you in the next one. So तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.